हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद कर रहा हूं कि सब लोग अच्छे होंगे और एकदम अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। जैसे कि मेरे सारे प्यारे बच्चों को पता है, टीम Abhipsa जो है एग्जाम सीरीज लेके आई है, जो कि एग्जाम ओरिएंटेड आपको छत्तीसगढ़ बोर्ड की जो मां परीक्षाएं होने वाली हैं अभी उसके लिए है प्यारे बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे पूरे ओवरऑल बच्चे जो ऐसे कंसेप्ट के ऊपर बात करेंगे, ऐसे टॉपिक के ऊपर बात करेंगे जो कि जो है आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। क्लियर? सारे बच्चों को ये चीजें बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ रही होगी, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं बेटा, ये जो एग्जाम सीरीज की तैयारी कौन कराने वाले हैं, तो इसके लिए बच्चे टीम Abhipsa की जो ऑफलाइन की बेस्ट फैकल्टी है वो सारे फैकल्टीज आप लोग को फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब के अंदर सारे कंटेंट जो बच्चे डिलीवर करने वाले, सारे कंटेंट देने वाले हैं और सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सारे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के ऊपर बात करने वाले हैं। सारे बच्चों को समझ में आया होगा। तो यहाँ पे बच्चे हमारी टीम Abhipsa के सारे एक्सपर्ट फैकल्टीज आप लोग को यहाँ पे पढ़ाने वाले हैं। क्लियर बच्चों को एकदम मजे से आपको सारी चीजें यहाँ पे समझ में आ रही होगी। अगर बच्चों को किसी भी चीज में, किसी भी टॉपिक के अंदर दिक्कत आ रही है तो बच्चा वो क्या करेगा, कमेंट सेक्शन में जाएगा बच्चे और वहां पे अपनी दिक्कत परेशानी जो भी दुख दर्द कष्ट पीड़ा होंगे वो वहां पे शेयर कर सकते हैं। सारे बच्चों को ये तो बातें एकदम क्लियर होगी, ठीक है। अब बच्चे अगर मैं अपनी बात करूं तो हम जो है कक्षा बारहवीं का जो रसायन था बेटा, जो chemistry थी, ठीक है, हमारे और आपकी बीच की जो बॉन्डिंग थी वो हम लोग दो लेक्चर के अंदर बहुत ही गजब तरीके से बना के रखे हुए हैं, बहुत तगड़े तरीके से बच्चे आयोनिक बॉन्ड की तरह स्ट्रॉन्ग बना के रखे हुए हैं। इस लेक्चर के अंदर हम लोग बात करेंगे बेटा, हमारा जो चैप्टर नंबर जो थ्री है, ठीक है, चैप्टर नंबर थ्री विद्युत रसायन, ये अपन लोग पढ़ने वाले हैं, Electrochemical Cell जिसे अपन बोलते हैं, ठीक है, english में Electrochemical Cell बोलते हैं इसी को ही, ठीक है। तो ये हम करने वाले हैं। सारे बच्चों को ये बातें एकदम बहुत गजब तरीके से समझ में आ रहा होगा, ठीक है। पिछले जो लेक्चर है बेटा वो भी बहुत अच्छे तरीके से सारे बच्चों को समझ में आया होगा, ठीक है, उम्मीद कर रहा हूं। अब देखो भैया, यहाँ पे हम विद्युत रसायन पढ़ने वाले हैं और विद्युत रसायन बच्चे ये जो चैप्टर है, ये जो टॉपिक है, ठीक है, यहाँ पे जो टॉपिक्स आने वाले हैं वो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। क्यों इंपॉर्टेंट होने वाले हैं सर? क्योंकि यहां पे आप लोगों प्यारे बच्चों को पांच नंबर बच्चे एकदम डायरेक्ट शुद्ध तरीके से एकदम भैया एकदम क्या होता है, एकदम मक्खन लगा के जैसे कोई परोसा जाता है ना, वैसे आपको मैं परोसने वाला हूं, वैसे आपको समझाने वाला हूं। क्लियर सारे बच्चों को मजा आएगा इसको करने में, बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत गजब का चैप्टर है प्यारे बच्चों, ठीक है। ध्यान से देखो, अगर यहाँ पे मैं बच्चों आपको बोलूं कि भैया यहाँ पे आपको पढ़ना कौन कौन से ऐसे टॉपिक पढ़ने होंगे, तो मैं ध्यान से सुनो बच्चे, यहाँ पे आपको जो है सिर्फ और सिर्फ क्या कहने बेटा, ये तीन जो है टॉपिक्स आपको कवर करने होंगे, तीन जो टॉपिक्स कवर करने होंगे। मैं क्या बोल दिया भैया, तीन टॉपिक्स, इन टॉपिक्स को मैं क्या बोलूंगा, स्टार टॉपिक्स बोलूंगा। क्या बोलूंगा बच्चे, स्टार टॉपिक्स मैं बोलने वाला हूं। तो ये स्टार टॉपिक्स आपको कवर करने होंगे और बाकी सारे भैया आपके पांच नंबर आपकी मुट्ठी में रहने वाले हैं, आप जो है बचाने वाले हो। क्लियर सारे बच्चों को मजा आया? अगर ये क्या है सर, ये ऊपर में आप कुछ तो लिखे हो, ये क्या चीजें हैं, तो बच्चा ये जो चीज है ना, ठीक है, इन चीजों को अगर समझना है, इन चीजों को अगर समझना है तो ये चीजें आपको समझनी पड़ेगी। इसके ऊपर आपका टाइम जो है जाने वाला है, इसके ऊपर बच्चे आपका टाइम जाने वाला, वो भी ज्यादा नहीं बच्चे, सिर्फ और सिर्फ आधे घंटे यहाँ पे अपन लेंगे और आधे घंटे के अंदर सारे कंसेप्ट, इसके अंदर जो आने वाले जो टॉपिक होंगे, इसके अंदर जो लॉजिक लगने वाले हैं, इसके अंदर जो हमारे जो फंडामेंटल्स यूज होने वाले हैं, वो सारे फंडामेंटल्स यहाँ पे इस वीडियो लेक्चर के अंदर अपन खत्म करने वाले हैं। समझ में आए सारे बच्चों को, ठीक है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के भैया, फटाफट स्टार्ट करते हैं। आप लोगों ने भैया बचपन में कभी देखा होगा, जब आप क्या करते हैं बचपन में थोड़ा सा क्यूरियोसिटी होती है ना, हम लोग क्या करते हैं, उस बड़े क्या होते हैं, बड़े साइंटिस्ट लेवल के सोचते हैं कभी कभी, ठीक है। क्या होता है जब हम बचपन में रहते हैं तो वहां पे जो है कोई भी सेल रहता है तो उस सेल को तोड़ फोड़ के अपन देखते हैं कि उसके अंदर क्या है, उसके अंदर क्या है, कैसे चीजें हो रही है। हमको समझ में नहीं आता भैया, हमको समझ में नहीं आता क्योंकि हम उस समय बारहवीं थोड़ी पढ़ रहे होते हैं, ठीक है, उनको समझ में नहीं आता। लेकिन हमारे अंदर एकदम क्या होता है, उत्सुकता होती है कि चीजें कैसे होती है जानने की। वही जो उत्सुकता है बेटा यहाँ इस चैप्टर के अंदर एकदम बेबाक तरीके से आपको जगा के रखना है। क्या भैया, उत्सुकता जगा के रखना है, क्योंकि भैया जो आपने बचपन में, ठीक है, जो चीजें सोची थी कि ये चीजें कैसे होती, तो यहाँ पे ये चीजें जो है आप लोग पूरा का पूरा रिलेट करने वाले हो, पूरे का पूरा समझने वाले हो कि चीजें कैसे होती है। जो सेल होता है, जो हमारे फोन में बैटरीज होती है, जो इस कैमरे में जो लगा हुआ है वो कैमरे का बैटरी आखिर कैसे काम करता है, यहाँ पे हम सीखने वाले हैं। और साथ ही साथ बेटा इस तरीके के एग्जांपल्स मैं कुछ आपको सेट करने वाला हूँ, बहुत गजब तरीके से, मक्खन तरीके से सारी चीज यहाँ पे कवर करने वाले हैं। बहुत मजा आएगा बच्चे, सिर्फ और सिर्फ आपको जो है थोड़ा सा पेशेंस बना के रखना है, चीजों को थोड़ा समझना है, ठीक है। अच्छे तरीके से मैं सारी चीजें आपको डिलीवर करने वाला हूँ। सिर्फ बच्चे चलिए स्टार्ट करते हैं भैया। आज हम पढ़ने वाले हैं बेटा, क्या पढ़ने वाले हैं? वापस से मैं आपको बता दूं, विद्युत रसायन पढ़ने वाले हैं। विद्युत रसायन की अगर मैं बात करूं तो विद्युत रसायन होता क्या चीज है सर, तो वो क्या होता है बेटा, एक ब्रांच है chemistry का। Electrochemistry क्या है, एक अपना आप में एक ब्रांच है बेटा, एक शाखा है। और क्या बताता है Electrochemistry सर, वो क्या बताता है बेटा, कन्वर्जन को बताता है। किसमें और किसमें कन्वर्जन सर, क्या होता है, विद्युत जो है एनर्जी के अंदर बेटा, ठीक है, विद्युत जो है रासायनिक ऊर्जा के अंदर बेटा क्या होता है भैया, ध्यान सुनो, इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो होती है भैया, रासायनिक ऊर्जा ठीक है, पहले बात करेंगे रासायनिक एनर्जी की। रासायनिक एनर्जी जो होती है बच्चे, वो क्या होता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज होता है। विद्युत ऊर्जा में क्या होता है बच्चे, चेंज होता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज होती है। क्लियर सारे बच्चों को, ठीक है। और दूसरी जो चीज होती है बच्चे, उसमें क्या होता है, जिसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में चेंज कर दिया जाता है, केमिकल एनर्जी में चेंज किया जाता है। हम इसी दो प्रोसेसेस के बारे में पढ़ेंगे, किसमें, विद्युत और रासायनिक ऊर्जा के अंदर। क्लियर, बहुत अच्छे तरीके से क्लियर है चीजों चीजें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो भैया, पहली चीज इस, इसको पढ़ने से पहले हम जो है कुछ बचपन की बातें पढ़ लेते हैं कि बचपन में अपन ने क्या सीखा हुआ है, बचपन में हम जो है कैसे चीजों को समझते थे, ठीक है। उसी बचपन की बातों को मैं थोड़ा सा और जो रिन्यू करता हूं, ठीक है। क्या करता हूं बच्चों, रिन्यू करता हूं, मजा आएगा ध्यान सुनना, ठीक है। देखो भैया, अपन ने बचपन में क्या पढ़ा हुआ है, ये जो टर्म है ना बच्चे, ऑक्सीडेशन, जिसे अपन बोलते हैं ऑक्सीकरण, हिंदी में बोलेंगे ऑक्सीकरण, ठीक है। दोनों मीडियम के मैं एक साथ लेके चल रहा हूं बच्चे, ठीक है, दोनों मीडियम को एक साथ लेके चल रहा हूं क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जानना कैसे चीजें होती है, ठीक है। ऑक्सीडेशन, ऑक्सीकरण की अगर मैं बात करूं तो ऑक्सीकरण के अंदर क्या होता है बच्चे, ऑक्सीकरण मतलब आपको नाम से ही पता चल रहा है यहां पे ऑक्सीजन जुड़ेगा, ठीक है। बिल्कुल बच्चे आप जो है डेफिनेटली बोल सकते हो कि ऑक्सीजन यहां पे जुड़ने वाला है, और मैंने यहां पे एग्जांपल लिख दिया है, एग्जांपल लिख दिया क्या भैया, हमारे पास जो मैग्नीशियम होता है, दो मैग्नीशियम को होंगे, दो मैग्नीशियम वहां पे एक ऑक्सीजन, सॉरी हमारे जो ऑक्सीजन है इससे जुड़ के क्या बनाएगा भैया, मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाने वाला है, MgO बनाने वाला है, मतलब ऑक्सीजन का जुड़ना हो रहा है। क्या सर, क्या मैं जो है सर इस जो हाइड्रोजन का निकलना कर बोल सकता हूं? बिल्कुल बच्चे आप जो है ऑक्सीडेशन को, ठीक है, ऑक्सीकरण को हाइड्रोजन का निकलना बोल सकते हो। मेरे को एग्जाम्पल बता दो, बिल्कुल देखो ये एग्जाम्पल भैया आपके सामने ये रहा, ये एग्जाम्पल्स क्या है देखो भैया, टू एन ए हमारे पास था, टू एन ए एस था, टू एन ए एच है, टू एन ए एच में भैया क्या बनेगा, टू एन ए अलग हो जाएगा, टू एन ए अलग हो जाएगा और मेरे को हाइड्रोजन अलग मिल जाएगा, हाइड्रोजन अलग मिल जाएगा। तो इसमें क्या हुआ, ये हाइड्रोजन पहले कंबाइंड स्टेट में था भैया, दोनों एक साथ जुड़े हुए, लेकिन क्या हुआ इस प्रोसेस के बाद ये हाइड्रोजन अलग हो गया। तो क्या मैं इसको बोल दूं भैया ऑक्सीडेशन है? बिल्कुल बच्चे आप ये बोल सकते हो कि ये जो प्रोसेस है वो क्या है, ऑक्सीडेशन प्रोसेस है। क्या है, ऑक्सीडेशन प्रोसेस है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया है, ठीक है। अब देखो भैया आपके लिए लेटेस्ट, ठीक है, एकदम लेटेस्ट मॉडल वाला क्या होता है, लेटेस्ट फोन लेते हो ना भैया, उसी प्रकार से हमारे पास लेटेस्ट रासायनिक अभिक्रिया है, वो क्या बच्चे, इलेक्ट्रॉन का निकलना। क्या बात कर रहे हैं भैया, इलेक्ट्रॉन का निकलना कैसे निकलेगा सर, मजा आएगा बच्चे, कैसे निकलेगा ध्यान से देखते हैं। देखो भैया इलेक्ट्रॉन कैसे निकल रहा है बच्चे, इलेक्ट्रॉन कैसे निकल रहा है, ठीक है, एग्जांपल बताता हूं, ध्यान से सुनते रहना। आप सोडियम की बात करते हो, आप सोडियम की बात करते हो, सोडियम की बात करते हो, तो सोडियम की बात करते हो तो क्या था, सोडियम भैया एक इलेक्ट्रॉन निकाल देता, एक इलेक्ट्रॉन निकालता है क्योंकि उसके आखिरी कक्षक में एक इलेक्ट्रॉन होता है, तो उसको निकालना हमारे क्या होगा, इजी होगा, तो एक इलेक्ट्रॉन निकाल देगा, एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। जब एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो उसके ऊपर प्लस चार्ज लगेगा, Na प्लस चार्ज, और एक इलेक्ट्रॉन इस तरीके से निकाल देगा। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन क्या हो बच्चे, इलेक्ट्रॉन क्या हो गया, निकल गया। तो क्या ये प्रोसेस ऑक्सीडेशन है? बिल्कुल बिल्कुल बच्चे, ये प्रोसेस क्या है हमारा, ऑक्सीडेशन है। ये जो प्रोसेस क्या है बच्चे, ऑक्सीडेशन है। क्लियर, समझ में आया? बिल्कुल मक्खन तरीके से समझ में आया होगा। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। ये पूरा प्रोसेस क्या है, ऑक्सीडेशन प्रोसेस है। अब बात करेंगे बेटा हम लोग रिडक्शन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। क्या बच्चा, रिडक्शन, जिसको अपन बोल देंगे क्या, जिसको अपन बोलेंगे क्या, अपचयन, जिसको बोलेंगे बच्चे अपचयन, ठीक है, हिंदी में बोलते हैं क्या है, अपचयन। कभी भी आपको पूछे भैया रिडक्शन क्या होता है तो बोल देना भैया अपचयन होता है। और अपचयन क्या नहीं होता है, अपचयन में ऐसे काम किए जाते हैं, कैसे काम होते हैं, ध्यान से सुनना भैया, आपको मजा आएगा। देखो भैया क्या है, ऑक्सीजन का निकलना। यहां पे क्या बात हो रही थी, ऑक्सीजन का जुड़ना, ऑक्सीकरण में ऑक्सीजन का जुड़ना होता है, और रिडक्शन में, रिडक्शन में ऑक्सीजन का निकलना होता है, ऑक्सीजन का निकलना। तो भैया ये ऑक्सीजन निकाल दिया अपन, कहां से निकाले भैया, CuO था, CuO है, ठीक है, CuO से ऑक्सीजन निकाल दी, ये ऑक्सीजन निकाल दी, इसको भगा देंगे तो क्या होगा, two C U, two C U plus O two हो जाएगा, two C U plus O two हो जाएगा। तो ये प्रोसेस अपन का क्या हो कहलाएगा बच्चे, ये हमारा जो है रिडक्शन कहलाने वाला है, क्योंकि यहां से ऑक्सीजन निकल रहा है, ठीक है, ऑक्सीजन निकल रहा है। मजा आया एकदम अच्छे तरीके से सारे बच्चों को समझ में आया होगा, ठीक है। अब देखो अब मेरे को ये बता दो सर, हाइड्रोजन वाला भी एग्जांपल दे दो। बिल्कुल बच्चे, मैं सारे एग्जांपल बहुत गजब तरीके से कराऊंगा। देखो बच्चे, इसका एग्जांपल मैं दे दूं। देखो बच्चे, आपने कभी भैया अल्कोहल का जो फॉर्मूला देखा होगा, सारे बच्चे को पता है भैया, ठीक है, सारे बच्चों को पता होगा क्योंकि बड़े आप शरारती बच्चे हो। क्या है भैया, यहाँ पे अल्कोहल का फॉर्मूला की अगर मैं बात करूं तो क्या होता है, C two H five O H होगा, C two H five O H होता है। क्या होगा बच्चे, देखो इस प्रोसेस के अंदर मैं जब हाइड्रोजन जोड़ूंगा, देखो भैया क्या था, C A plus H two होगा, C U C A sorry C A calcium plus H two होगा। तो मैं इसको जब जोड़ूंगा, हाइड्रोजन ऐड कर दूंगा तो क्या होगा, सी ए एच होगा और टू ऐसे मेरे को इस तरीके से मिल जाएगा, टू मेरे को इस तरीके से मिल जाएगा। तो समझ आया? तो इस तरीके से इस प्रोसेस को मैं क्या बोल दूं, इस प्रोसेस को क्या मैं बोल दूं भैया, ये रिडक्शन हो रहा है। ये क्या बच्चा, रिडक्शन हो रहा है। सारे बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज नहीं हो गया। रिडक्शन का मतलब होता है बच्चा क्या होता है, अपचयन होता है, ठीक है। अगर मैं बोलूं रिडक्शन बोलूं, ऑक्सीडेशन बोलूं तो कंफ्यूज नहीं होना है, सर क्या बता रहे हैं करके, ठीक है। थोड़ी चीजें आपको समझनी पड़ेगी, थोड़ी चीजें आपको समझनी पड़ेगी भाई, समझने से सारी चीजें समझ आ जाती है, भगवान तक समझ आ जाते हैं। ये तो chemistry है भैया, ठीक है, ये chemistry है, इतना कुछ कुछ नहीं है इस पे। बन कैसे रहा है, चीजें कैसे आ रही है, ठीक है, ये CuO कैसे बन रहा है, ये डिवाइड कैसे होगा, ये टूटेगा कैसे, डिसोसिएशन कैसे होगा इसका, यही तो समझना है अपन को। समझने से बच्चे पूरी की पूरी, समझने से पहले पूरा भगवान समझ आ जाता है, ठीक है, हमको सारी चीजें समझ आती है। लेकिन ये तो chemistry छोटी सी चीज है, ये आपको हंड्रेड परसेंट समझ आएगी, बस समझने की नीड है, ठीक है। क्लियर सारे बच्चों को भैया? अब देखो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का जुड़ना मेरे को बता दो सर, इलेक्ट्रॉन का जुड़ना क्या होता है। इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जोड़ देते हैं, देखो बच्चे ये देखो फटाफट, देखो भैया क्या यहाँ हमारे पास Cl होगा, हमारे पास Cl होगा, बिल्कुल बच्चे Cl तो होगा, ठीक है। अब Cl में मैं जब ए दो इलेक्ट सॉरी एक इलेक्ट्रॉन जोड़ देते हैं क्योंकि इसको एक इलेक्ट्रॉन की नीड रहती है, तो एक इलेक्ट्रॉन जब मैं जोड़ूंगा, एक इलेक्ट्रॉन जब जोड़ूंगा तो मेरे को क्या मिलेगा, Cl माइनस मिलेगा, <clears throat> Cl माइनस मिलेगा, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, इलेक्ट्रॉन ले लिया तो इसके ऊपर उधारी लग गई, क्या लग गई, उधारी लग गई, उधारी क्या होता है, माइनस होता है, Cl माइनस। क्लियर, समझ में आया? समझ में आया, बहुत गजब तरीके से समझ में आया। ये जो प्रोसेस होगा बेटा पूरा का पूरा क्या होगा, अपचयन कहलाता है। क्या कहलाता है, अपचयन, रिडक्शन कहलाता है। ठीक है भैया, मजा आया, ठीक है। अब थोड़ा सा बात करते हैं अपन जो है, अब मेरे प्यारे बच्चों को बता दो भैया, रिडक्शन होगा, अपचयन होगा, ठीक है, सॉरी रिडक्शन मतलब अपचयन, ऑक्सीडेशन का मतलब भैया ऑक्सीकरण। अब ऐसे प्रोसेस मैं बता दूं आप लोग को, ठीक है, जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपने कक्षा इलेवेंथ में भी पढ़ा होगा कि चीजें कैसे होती है। आपने भैया Redox रिएक्शन के बारे में सुना होगा, जहां पे जहां पे ऑक्सीकरण और अपचयन की प्रक्रिया जो है साथ साथ होती है, वो जो हमारा प्रोसेस क्या कहलाता है बच्चे, वो प्रोसेस हमारा क्या कहलाता है, Redox रिएक्शन कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चे, Redox रिएक्शन कहलाता है। वो सारे बच्चों को एकदम शानदार तरीके से पता होगा क्योंकि बचपन से वही तो पढ़ते आ रहे हैं अपन, बचपन से वही तो पढ़ते आ रहे हैं। देखो बच्चे, ऑक्सीकरण तथा अपचयन की प्रक्रिया जहां साथ साथ होती है, ऐसे प्रक्रिया को अपन क्या बोल देंगे बच्चे, Redox रिएक्शन बोलेंगे। और जहां पे एक पदार्थ क्या होगा, ऑक्सीकृत होता है, एक पदार्थ ऑक्सीकृत होगा तो दूसरा दूसरा जो पदार्थ होगा, दूसरा जो एलिमेंट होगा वो क्या होने वाला है, रिड्यूस होने वाला है, मतलब भैया अपचयित होने वाला है, अपचयित होने वाला है। इस प्रोसेस को अपन बोलेंगे Redox रिएक्शन।
समझ में नहीं आया, समझाते हैं। देखो भैया एकदम मक्खन कराते हैं, मजा आएगा भैया करने में। देखो भैया ब्लैंक पेज किधर है, आइए भैया आ गया अपन ब्लैंक पेज, ठीक है। अब देखो, अब भाई सिंपल सी बात है, मैं आपको एकदम बेस्ट वाला एग्जांपल लेके बताता हूँ, मजा आएगा इसको करने में, ठीक है। देखो ध्यान से भैया, ये ले लिया अपना पिंक, क्योंकि भैया पिंक भैया सबको पसंद होता है, तो अपन पिंक ले लिए। अब भाई मैं बोला हमारे जो है एकदम फेवरेट वाला एग्जाम्पल मैं बात करूं सोडियम क्लोराइड का, किसका, सोडियम क्लोराइड का, ठीक है। सोडियम क्लोराइड NaCl नमक, ठीक है। यहाँ पे दो मॉलिक्यूल ले लेता हूं, इसको दो मोल NaCl ले लेता हूं। अब ये NaCl जो है आखिर बनता कैसे है, अपन बचपन से ही पढ़ रहे हैं, बचपन से ही पढ़ रहे हैं। ये जो NaCl ना सर, जिसको मैं सॉल्ट बोलता हूँ, नमक बोलता हूँ, इसमें क्या होता है ना, आयोनिक बॉन्ड होता है। क्या होता है सर, इसमें ना आयोनिक बॉन्ड होता है। और आयोनिक बॉन्ड ना सर, मेरे को किसी जन्म में सर ने पढ़ाया हुआ है कि आयोनिक बॉन्ड जो है बहुत स्ट्रांग होता है। क्या होता है, बहुत स्ट्रांग होता है, ठीक है। आयोनिक बॉन्ड बहुत स्ट्रांग होता है, बहुत शक्तिशाली होता है, इसको अपन को इजिली नहीं तोड़ सकते, ठीक है। लेकिन मैं ये बताता हूं बच्चे कि ये NaCl बनता कैसे है, इस पे बात करते हैं। देखो भैया यहाँ पे जो टू Na होगा, यहाँ पे दो कंपोनेंट्स अपन को दिख रहे हैं, ठीक है, टू Na और एक Cl, sorry two Na Cl दिख रहा है अपन को, सी Na अलग दिख रहा है, Cl अलग दिख रहा है। अगर मैं टू Na की बात कर दूं तो टू Na मतलब भैया दो हमारे पास जो है सोडियम के मोल्स है, ठीक है। अगर ये दो सोडियम के मोल्स क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन निकालते हैं। क्या करते हैं बच्चा, इलेक्ट्रॉन निकालेंगे, क्योंकि उसके पास जो है एक इलेक्ट्रॉन फ्री रहता है, एक फ्री मतलब एक इलेक्ट्रॉन आउटर सेल में घूमता रहता है, तो उसके पास एक इलेक्ट्रॉन वो इजीली निकाल देगा। तो भैया हमारे पास दो सोडियम है, इसके दो भाई, तो दोनों भाई एक एक इलेक्ट्रॉन देंगे ना, सिंपल सी बात है। तो ये क्या करेंगे, दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन दे देंगे, दो इलेक्ट्रॉन रिलीज करेंगे और क्या बना देंगे भैया, और जो है मेरे को सोडियम, सोडियम प्लस चार्ज देंगे, वो भी कितने भैया, दो भाई मेरे को सोडियम प्लस चार्ज देंगे, ठीक है, समझ में आया। अब ये देखो यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन तो निकाला, लेकिन इसके जो है दो इलेक्ट्रॉन को लेने के लिए कोई ना कोई तो आएगा, कोई ना कोई तो आएगा, कोई ना कोई ऐसे जो है थोड़ा हमारे जो है ऐसे पुरुष आएंगे भैया, यहाँ पे कुछ मजेदार बच्चे आएंगे दो इलेक्ट्रॉन लेने के लिए। वो बच्चा कौन है भैया, अपना Cl है। क्या है, Cl है। अब Cl भैया एक Cl तो नहीं आएगा, एक Cl डेफिनेटली नहीं आएगा, तो कितने Cl आएंगे सर यहाँ पे, दो Cl आने वाले हैं, दो Cl आने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कितने रिलीज हो रहे हैं, दो रिलीज हो रहे हैं, और एक Cl, Cl बस क्या, एक सिंगल Cl क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन ही ले सकता है, तो यहाँ पे दो भाई की जरूरत पड़ेगी, तो यहाँ पे क्या हुआ, टू Cl हुआ। और जब टू Cl हुआ तो ये दो इलेक्ट्रॉन लेगा, क्या करेगा सर, दो इलेक्ट्रॉन लेगा, तो इसका दो इलेक्ट्रॉन भैया कौन ले लिया, ये जो Cl है, इसका दो इलेक्ट्रॉन Na का, ये Cl लेगा। जब Cl ले लेगा ना बच्चा, जब Cl ले लेगा तो ये क्या बनेगा, Cl माइनस चार्ज बनेगा, वो भी दो दोनों को दोनों, दोनों के दोनों भाई उसके क्या है, उधारी में चले जाएंगे, माइनस में चले जाएंगे, ठीक है। उधारी में जब चलेंगे तो वहां पे माइनस चार्ज लग गया। अगर मैं इसको तो थोड़ा सा इसको लिखना चाहूं अच्छे तरीके से, ठीक है, तो ये जो प्रोसेस होगा two N A minus two electron जो रिलीज करेगा, टू प्लस जो है एन ए प्लस चार्ज देगा, तो इस प्रोसेस को मैं बोलूंगा बेटा ये प्रोसेस क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। इस प्रोसेस में क्या हो रहा है बच्चे, ऑक्सीडेशन हो रहा है। ऑक्सीडेशन का मतलब ऑक्सीकरण हो रहा है, जहां से इलेक्ट्रॉन निकलता है उसी को अपन ऑक्सीडेशन बोलते हैं ना बच्चे, ऑक्सीडेशन बोलते हैं। यहाँ पे क्या बोलूं, ऑक्सीडेशन। और ये क्या हो रहा है बेटा, हाफ में हो रहा है, किसमें हो रहा है, हाफ में, आधे में, आधे प्रक्रिया में हो रहा है ऑक्सीडेशन। तो इस प्रोसेस को मैं बोलूंगा हाफ ऑक्सीडेशन। क्या बोलूंगा, हाफ ऑक्सीडेशन। अब इस प्रोसेस के अंदर इलेक्ट्रॉन ले रहे हैं अपन, यहां पे इलेक्ट्रॉन निकल नहीं रही है, कैल्शियम में इलेक्ट्रॉन निकल नहीं रही है भैया, यहां से इलेक्ट्रॉन लिया जा रहा है, उधारी ली जा रही है। तो इस प्रोसेस को अपन क्या बोलेंगे भैया, यहाँ पे हो रहा है रिडक्शन। क्या हो रहा है, रिडक्शन। क्योंकि मेरे को पता है सर, अभी अभी अपन ने पढ़ा हुआ है, जहां से इलेक्ट्रॉन लिया जाता है निकलता नहीं है, इलेक्ट्रॉन जुड़ता है, उस प्रोसेस को बोलते हैं अपन रिडक्शन। तो यहाँ पे मैं बोल दूंगा रिडक्शन और इसको बोल दूंगा हाफ वाला, ठीक है, आधा वाला रिडक्शन, हाफ रिडक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे हाफ ऑक्सीडेशन, हाफ रिडक्शन, और पूरा का पूरा जब फुल में मैं बात करूं, ठीक है, अब ये आधा हो गया, ये आधा हो गया, पूरा आधा बन के क्या हो जाएगा, फुल हो जाएगा। तो क्या बनेगा मेरे को, टू एन ए सी एल बनेगा। क्या बनेगा, टू एन ए सी एल। देखो ये दोनों को देखो, two N A C L, two N A C L, दो, दो हमारे सोडियम के मोल्स, क्लोरीन के भी दो मोल्स, टू एन ए सी एल, ठीक है। अब भैया ये इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन तो कैंसिल कर सकता हूं मैं, बिल्कुल बच्चे कर सकते हैं अपन, ठीक है। तो मेरे को क्या मिलेगा, two N A plus charge, two N A plus charge, और मेरे को क्या मिलेगा, two C L minus charge, C L minus charge. इस तरीके से हम लोग को पूरा पूरा का पूरा बच्चे ये जो प्रोसेस होगा इसको मैं बोलूंगा क्या, इसको मैं बोल दूंगा बच्चे ध्यान से सुनना, इसको अपन बोलेगा, इसको अपन बोलेगा Redox रिएक्शन। क्या बोलेगा बच्चा, Redox रिएक्शन, Redox रिएक्शन, ऐसा आप लिख सकते हो, रिएक्शन, ठीक है। अब Redox रिएक्शन तो अपन बोल दिए पूरा का पूरा। अगर मैं आपको सिंपल बोल दूं Redox रिएक्शन याद करना है ना बच्चे, तो आपको कहना रेड, रेड का मतलब होता है रिडक्शन, रेड का मतलब होता है बच्चे रिडक्शन, और ऑक्स का मतलब हो जाएगा ऑक्सीडेशन, ऑक्स का मतलब हो जाएगा ऑक्सीडेशन। तो आपको ये पूरा प्रोसेस याद हो जाएगा, Redox में ऑक्सीडेशन और रिडक्शन साथ साथ होता है, उसी को अपन Redox रिएक्शन बोलते हैं। क्लियर, मक्खन जबरदस्त तरीके से समझ आएगा वो सारी चीजें, ठीक है। अब ये सारी चीजें आपको क्या करना है, कॉपी के अंदर नोट करना है, क्योंकि ये हमारे फंडामेंटल्स है, हमारे बेसिक्स है। अगर ये नहीं पढ़ेंगे ना बच्चे तो हमको बहुत तकलीफ होगी चीजों के, ठीक है। तो इसलिए मैं ये सारी चीजें अभी किसे करा रहा हूँ, ठीक है, समझ में आया, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब मैं अगर बचपन की बात करूं बेटा, ये सारी चीजें अपन पढ़ चुके हैं, ठीक है। हम सारे बचपन की अगर मैं बात कर दूं आप लोगों से, बचपन में अगर मैं बात करूं बेटा आप लोगों से, तो आप लोग क्या करोगे, आप लोग ना बच्चे, ठीक है, एक डब्बा ले लो, ठीक है। आपको मैं एक बहुत जबरदस्त कंसेप्ट कराने वाला हूं, ध्यान से सुनते रहना, बस मजा करना, ठीक है, ध्यान से सुनना और समझते रहना। एक डब्बे अपने पास, इस डब्बे में मैं क्या भर दिया, इस कंटेनर में मैं भर दिया भैया क्या, सी यू एस ओ फोर, क्या भर दिया, C U S O four, copper sulphate का सॉल्यूशन। और ये सॉल्यूशन होता है ना बच्चा, ये सॉल्यूशन होता है ब्लू कलर का, कौन से कलर का, नीले कलर का होता है, ठीक है, नीले कलर का। अब इस सॉल्यूशन के अंदर ये जो लाल लाल दिख रहा ना बेटा, ये हमारा क्या है, जिंक का रॉड है। ये जो क्या है बच्चे, अपना जिंक का रॉड है, जिंक का रॉड है, जिंक का रॉड है, ठीक है। इसी कंसेप्ट से सेल बनने वाला, ये कंसेप्ट ध्यान से सुनना, मजे करना, एकदम मक्खन समझ आएगा चीजें आपको, ठीक है, ध्यान से सुनते रहना बस। देखो भैया, ये इसी कंसेप्ट से आपको चीजें क्लियर हो जाएगी। इस कंटेनर के अंदर, कंटेनर का नाम दे दिया मैंने भैया, कंटेनर का नाम ए दे दिया। इस एक कंटेनर के अंदर मैंने क्या भर दिया, सोडियम को, सॉरी क्लो, को, क्या भरा, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन डाल दिया। अब कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन है तो वो तो ब्लू कलर का होता है, क्या कलर का, ब्लू कलर का। कलर इसलिए बता दूं क्योंकि कलर भी इफेक्ट करता है, ठीक है, कलर में भी चेंजेस होती है, इसलिए मैं कलर यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ। अब ब्लू कलर का होता है, जब ब्लू कलर के ऊपर मैं क्या डालूं, जिंक के रॉड डाल दूं, तो जिंक का रॉड मेरे को आप लोग ये बता दो, जब मैं जिंक का रॉड डाल दूंगा तो क्या जिंक का जो रॉड है, यहाँ पे जो रॉड है वो क्या ऑक्सीडाइज होगा, क्या यहाँ पे ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया होगी? तो सारे बच्चों को जो है कमेंट सेक्शन में ये बताना है कि जिंक रॉड में डालूंगा तो वहां पे क्या ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया होने वाली है। तो सारे बच्चों ध्यान से सुनो भैया, कमेंट सेक्शन में जाके बताना। और फिलहाल मैं यहाँ पे बता देता हूँ भैया, ये जिंक रॉड को जब मैं कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में डाल दूंगा तो यहाँ पे मेरे जो इलेक्ट्रॉन होंगे कॉपर के, सॉरी जिंक के ऊपर, जिंक में जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो क्या हो जाएंगे, ऑक्सीडाइज हो जाएंगे। क्या होंगे, ऑक्सीडाइज हो जाएंगे। ऑक्सीडाइज मतलब इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे। अब इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो इस कॉपर के सॉल्यूशन के अंदर तो नहीं आएंगे, कॉपर के सॉल्यूशन के अंदर इलेक्ट्रॉन नहीं है। क्या हमको पता है क्या, हमको ये हमको हमने कभी ये देखा है क्या, एक पानी के अंदर इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, हमने देखा है? नहीं देखा है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन नहीं आएंगे तो इलेक्ट्रॉन जाएंगे कहाँ, इसी रॉड में ही रहेंगे, इसी रॉड में ही रहेंगे। अब रॉड में ही रहेंगे तो ये जिंक का रॉड दो इलेक्ट्रॉन निकालेगा। कितने बच्चे, दो इलेक्ट्रॉन निकालते जाएगा, दो दो इलेक्ट्रॉन। और जब दो दो इलेक्ट्रॉन निकालेगा तो यहाँ पे बच्चे क्या होगा, Zn, Zn two plus charge जो होगा, Zn two plus charge जो होगा इस सॉल्यूशन के अंदर आते जाएगा, इस सॉल्यूशन के अंदर आते जाएगा। कौन सा सॉल्यूशन, कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन के अंदर आते जाएगा। अब एक चीज यहां पे ध्यान सुनना, मान लो भैया, मान लो इस जो जिंक रॉड का जो वेट है क्या है, 100 ग्राम था, ठीक है, 100 ग्राम था, लेकिन यहां से इलेक्ट्रॉन जो है निकल निकल के, ठीक है, ये ऑक्सीडाइज हो गया, zinc Zn two plus charge में कन्वर्ट हो गया और कन्वर्ट होते बच्चे इस कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन के अंदर आ गया। जब कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन के अंदर आया तो क्या हुआ बच्चे, ये जो जिंक रॉड था पहले 100 ग्राम का था, अब ये जो इसका वेट कम हो गया, इसका वेट क्या होगा बच्चे, इसका जो वजन है, ठीक है, इसका जो वेट है कम होके कितना हो गया, मान लो 50 ग्राम हो गया, मान लो क्या हो गया, 50 ग्राम हो गया। और वो 50 ग्राम कैसे हुआ, क्योंकि भैया यहां से जो इलेक्ट्रॉन थे इसी रॉड के ऊपर इस तरीके से आ गए, ठीक है, इस तरीके से आ गए, इस तरीके से तो आ गए। अब आए तो भैया इसके आसपास जो है हमको काले काले ऐसे जो है क्या दिखने, बबल्स दिखने लग गए, ठीक है। जब वो पिघला, जब ये क्या हो गया, इसका वेट कम हो गया, पतला हो गया, वेट कम मतलब पतला हो गया, जब पतला हुआ, ठीक है, ठीक हुआ, तो भैया यहाँ से काले काले मेरे को दिखने लग गया। और ये जो कलर था ब्लू कलर का था बच्चे, ये जो ब्लू कलर था क्या हो गया, फेडेड होते लग गया, ठीक है, थोड़ा फीका हो गया। क्या बोलते भैया, ये जो है थोड़ा फीका हो गया, फेडेड होता गया, ये जो ब्लू कलर था थोड़ा फीका हो गया। क्यों फीका हो गया, क्योंकि यहां से इलेक्ट्रॉन जो है निकल जाए और जो जिंक जो है, जिंक टू प्लस चार्ज इस जो है सॉल्यूशन के अंदर आने लग गया। इसी कंसेप्ट से ना बच्चे आपके सेल बनने वाला है, इसी कंसेप्ट को आपको समझा रहा हूं अभी से। जब मैं सेल बताऊंगा तो ये कंसेप्ट नहीं बताऊंगा वापस से, ठीक है, इसलिए मैं इस लेक्चर के अंदर सारे बता रहा हूँ। क्लियर, समझ में आया? तो ये कंसेप्ट आप लोग जो है वापस से एकदम ध्यान से जो है, अगर जिन बच्चों को समझ में नहीं आया होगा, ठीक है, तो ये जो प्रोसेस आप लोग समझ लीजिए, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे मैं बात बोलूं, क्या ये प्रोसेस जो है बच्चे, ये पूरा प्रोसेस क्या है, स्पॉन्टेनियस है। स्पॉन्टेनियस मतलब अपने आप हो रहा है, अपने आप हो रहा है क्या? बिल्कुल बच्चे, यहाँ पे मैं कुछ काम नहीं हो रहा, यहाँ पे मेरे को कुछ काम नहीं करना है, ये प्रोसेस क्या है, स्पॉन्टेनियस है।
ये प्रोसेस क्या है, स्पॉन्टेनियस है, अपने आप हो रहा है। क्या बच्चे, ये प्रोसेस जो है अपने आप हो रहा है, स्पॉन्टेनियस है, स्पॉन्टेनियस है, ठीक है, स्पॉन्टेनियस अपने आप हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे मैं कुछ भी काम नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। इस प्रकार से मैं बोलूं भैया आपको जो है दो चीजें यहाँ पे और सीखनी पड़ेगी अच्छे तरीके से भैया। अगर मैं आपको बोलूं स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, ठीक है, और स्पॉन्टेनियस की बात आई है तो बच्चे उसको भी अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं। एक बात हमारा स्पॉन्टेनियस, दूसरी जो चीज होती है बच्चे वो क्या हमारा होता है नॉन स्पॉन्टेनियस, क्योंकि ये जो चीजें भी मैटर करती है विद्युत रासायनिक सेल के अंदर, ठीक है। स्पॉन्टेनियस की बात करते हैं, अगर डेल जी की वैल्यू, ठीक है, डेल जी, अगर डेल जी की वैल्यू नेगेटिव में आती है, अब ये कैसे आती है, क्यों आती है, इसके ऊपर हम यहाँ पे बात नहीं करेंगे क्योंकि ये इलेवेंथ के टॉपिक्स है और इलेवेंथ के टॉपिक्स को यहाँ पे मैं कवर कराते लग गया ना बच्चे तो मेरे को बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। तो अगर जिन बच्चों को अच्छे से पढ़ना है तो क्या करेंगे, ऐप के अंदर आएंगे हम लोग के, ठीक है। ऐप ऐप के अंदर आने के लिए क्या करेंगे, गूगल प्ले स्टोर पे जाइए, Abhipsa का ऐप है, उस ऐप को डाउनलोड कीजिए और वहां पे ये Electrochemical Cell के जो लेक्चर्स है बेटा वहां पे एकदम डिटेल में जाके पढ़ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे अपन यहाँ पे बात नहीं करेंगे फिलहाल। देखो डेल जी का वैल्यू अगर प्लस होता है, माइनस में होती है तो वो क्या होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। अगर डेल जी की वैल्यू पॉजिटिव में होगी, ठीक है, पॉजिटिव में होगी तो बच्चा वो क्या होने वाला है, नॉन स्पॉन्टेनियस होने वाला है। मजा आया, समझ में आया, ठीक है। अब देखो डेल जी क्या है सर, हमारा जो डेल जी होता है ना वो क्या होता है, गिब्स फ्री एनर्जी। क्या होता है सर, गिब्स फ्री एनर्जी। सुना सुना था लग रहा है सर, बिल्कुल बच्चे आपने पढ़ा हुआ है तो सुना सुना तो लगेगा ही, ठीक है। गिब्स फ्री एनर्जी होती है, Gibbs free energy, free energy कहाँ पे भूल गया भैया, ये देखो, ठीक है, गिब्स फ्री एनर्जी होती है, ठीक है, गिब्स मुक्त ऊर्जा होती है। मतलब मैं अगर मेरी गिब्स मुक्त ऊर्जा जो है नेगेटिव में होगी तो वो स्पॉन्टेनियस होगी, अगर पॉजिटिव होगी तो नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। स्पॉन्टेनियस का मतलब स्वतः प्रक्रम होता है, ठीक है, और नॉन स्पॉन्टेनियस का मतलब अस्वतः प्रक्रम। स्वतः प्रक्रम मतलब जहां पे प्रक्रिया जो है रासायनिक अभिक्रिया अपने आप हो जाती है उसे स्वतः प्रक्रम बोलेंगे, और जहां पे नहीं होती उसको अस्वतः प्रक्रम बोलेंगे। इतनी सारी बातें तो एकदम बेसिक चीजें हैं, ठीक है। अब चलिए देखो भैया, यहाँ पे स्वतः प्रक्रम अस्वतः प्रक्रम की बात कर लिए तो हमारा जो रासायनिक जो सेल होता है बेटा, ठीक है, जिसको मैं बोलूं, ठीक है, इलेक्ट्रो ठीक है, Electrochemical Cell की बात करूं, ठीक है, Electrochemical Cell रासायनिक ऊर्जा की मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं तो हमारा जो अभी अभी जो अपन देखे तो सेल वो क्या होने वाला है, गैल्वेनिक सेल की मैं बात करता हूं। सबसे पहले गैल्वेनिक सेल की बात करता हूं। तो मेरा जो गैल्वेनिक सेल है बेटी, ठीक है, गैल्वेनिक सेल है, वहां पे मेरे को क्या होगा, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन देखने को मिलेगा, स्पॉन्टेनियस स्पॉन्टेनियस रिएक्शन देखने को मिलेगा, ठीक है, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन देखने को मिलेगा किसमें, गैल्वेनिक सेल के अंदर, ठीक है। इसी इसलिए मैं बताया भैया स्पॉन्टेनियस रिएक्शन क्या चीजें होती है, ठीक है। पहली चीज, पहली बहुत महत्वपूर्ण चीजें यहाँ पे अपन सीखे हुए हैं। एक और चीज यहाँ पे बात कर लेते हैं बेटा, अगर आपको कभी बचपन में, ठीक है, बचपन में पढ़े हो आप लोग, ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे जो है चकमा खाते हैं, धोखा खाते हैं भैया कि कैथोड क्या होता है सर, ठीक है। दूसरी चीज एनोड क्या होता है, एनोड क्या होता है, ठीक है। बहुत सारी मैक्सिमम बच्चे यहाँ पे जो है पता नहीं होता कि एक्चुअल में कैथोड क्या होता है, एनोड क्या होता है। मैक्सिमम बच्चे भैया आप लोग लिख दो कमेंट सेक्शन के अंदर कि कैथोड क्या होता है, एनोड क्या होता है, ठीक है बच्चे। तो कमेंट सेक्शन में लिखिए और बताइए कि कैथोड क्या होता है, एनोड क्या होता है, तब मैं जाके ये चीजें आपको डिस्कस करूंगा, ठीक है। देखो भैया अब मैं बात कर दूं, अगर कैथोड के बारे में बात कर दूं ना बच्चे, तो मैक्सिमम बच्चे ये बोल रहे होंगे कि भाई कैथोड ना सर, कैथोड ना जहां पे नेगेटिव जो है हमारे पास जो नेगेटिव एनर्जी होती है, नेगेटिव चार्ज होता है, जहां पे नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज होता है वो हमारा क्या कैथोड होता है। और जहां पे जो भैया पॉजिटिव चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है वो हमारा क्या होता है बच्चा, एनोड होता है। मैक्सिमम बच्चों का जवाब यही आ रहा होगा, यही आ रहा होगा, एकदम मैक्सिमम बच्चों का जवाब यही आ रहा होगा। लेकिन मैं उन प्यारे मेरे जो है गुलगुले से बच्चों को यह बता देना चाहता हूं कि आप ना बच्चे, आप यहाँ पे क्या हो, गलत हो, आप यहाँ पे क्या हो, गलत हो। ये जो है कैथोड और एनोड को जो है डिफाइन करने का बहुत ही गलत तरीका है। क्या है, गलत तरीका है। हमारा जो कैथोड होता है ना बच्चे, ध्यान से सुनते रहना, बस समझते रहना चीजों को, ठीक है। देखो हमारा जो कैथोड होता है ना, हमारा जो कैथोड होता है, ठीक है, कैथोड और एनोड होता है। कैथोड किसको बोलेंगे, जहां पे, जहां पे बेटा मैं हिंदी में एकदम शुद्ध शुद्ध लिख दे रहा हूं, जहां पे, जहां पे क्या होगा, अपचयन की प्रक्रिया होती है, जहां पे अपचयन रिडक्शन होता है, जहां पे रिडक्शन होता है उसे क्या बोलेंगे भैया अपन, कैथोड बोलेंगे। जहां पे जहां पे भैया अपचयन होता है उसे अपन क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे, कैथोड बोलेंगे। जहां पे, जहां पे ऑक्सीडेशन होता है, जहां पे भैया ऑक्सीडेशन मतलब ऑक्सीकरण की प्रक्रिया होती है, ऑक्सीकरण होता है, उसे क्या बोलेंगे, एनोड बोलेंगे। ये आज के बाद बेटा सारे मेरे प्यारे बच्चों इसको जो है याद रखना, जहां पे अपचयन होता है, रिडक्शन होती है, उसको अपन कैथोड बोलेंगे, और जहां पे ऑक्सीकरण होती है, जिस इलेक्ट्रोड के अंदर ऑक्सीकरण होता है उसको अपन बोलेंगे एनोड। क्या बोलेंगे, एनोड बोलेंगे। क्लियर? जब भी आप chemistry पढ़ो ना बच्चे तो ऐसे मत बोलना, कभी भी मत बोलना कि एक जो है कैथोड के अंदर नेगेटिव चार्ज होती है, हमारे जो है एनोड के अंदर पॉजिटिव चार्ज, ऐसा बिल्कुल मत बोलना। जिस प्रोसेस के अंदर बच्चा, जिस इलेक्ट्रोड के अंदर अपचयन आर होगा, रिडक्शन हो रही होगी, उसको अपन कैथोड बोलेंगे। जहां पे ऑक्सीकरण होता है, ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन होता है, उस प्रोसेस को अपन क्या बोलेंगे भैया, एनोड बोलेंगे, उस इलेक्ट्रोड को एनोड बोलेंगे। ये ऐसे आप लोग डिफाइन करना सीख जाओ भैया, मेरे से सीख रहे हो एटलीस्ट, ठीक है, मैं बता रहा हूं एटलीस्ट, तो उसको क्या करिए, अपने कॉपी के अंदर बहुत गजब तरीके से नोट्स बना के लिख लो, ठीक है। तो ये चीजें आपको याद करना है बहुत अच्छे तरीके से। ये कुछ कुछ जो है इंपॉर्टेंट चीज है, जब हम पढ़ेंगे Electrochemical Cell, विद्युत रासायनिक सेल के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, तो वहां पे मैं अच्छे चीजों जो है आपको बताने वाला हूँ, बहुत अच्छे तरीके से कंसेप्ट को फील कराने वाला हूँ, ठीक है बच्चे। तो इसी, इसी के साथ बच्चे हम लोग पूरा का पूरा जो हमारा बेसिक था, Redox रिएक्शन, ऑक्सीडेशन नंबर, ठीक है, ऑक्सीडेशन क्या होता है, कैसी चीजें होती है, ठीक है, ये सारी चीजें अपन यहाँ पे सीख चुके हैं। बचपन की हमारी जो बातें थी यहाँ पे हम पूरे का पूरा ओवरऑल सीख चुके हैं। Redox रिएक्शन में कैसी चीजें होती है, क्या चीजें होती है, अपन यहाँ पे पूरी की पूरी चीजें समझ चुके हैं, अपना कंसेप्ट पूरा बिल्ड कर चुके हैं। अब बच्चे हमको सिर्फ पांच नंबर के ऊपर फाइट लगानी है। क्या करनी है, फाइट लगानी है, बस उस पर जो तोड़ी फोड़ी मचा देना अपन को, क्या करना है, तोड़ फोड़ मचा के रख देना है, ठीक है। तो आपको बच्चे ये लेक्चर बहुत अच्छे तरीके से फॉलो करते रहना है, क्योंकि ये आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाली है। क्लियर सारे बच्चों को? अब हम बच्चे पांच नंबर के लिए डायरेक्ट टारगेट करने वाले हैं। हम जरा नेक्स्ट लेक्चर जो होने वाला है विद्युत रासायनिक सेल के ऊपर होने वाला है, जिसे हम लोग जो है वोल्टिक सेल बोलते हैं, गैल्वेनिक सेल बोलते हैं, ठीक है, उसको डेनियल सेल भी बोलते हैं। ये तीनों नाम एक ही है बच्चे। जब एग्जाम्स के अंदर ये पूछे जाए तो आपको तीनों नाम ही लिख, जब तीनों नाम पूछे जाए तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है बच्चे। तो इसी लेक्चर के साथ बच्चे, इसी जो टॉपिक के साथ यहाँ पे हम खत्म करते हैं। आने वाला लेक्चर बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, मेरे साथ बने रहिएगा। अभी के लिए बच्चे धन्यवाद।